डिजे डिजे एक मेनिट एक मेनिट डिजे हलो हलो याटिकानी लायू प्रेक्षपन आपलेला दाखोने देता हे याटिकानी टेक्निकली सगला गोश्टी जलोन आने मदे या सगलानी अतक परिश्वरम गेत ले आता याटिकानी युनिट चालू जले फक्त साइड क्रेन वर्ती तुमाला या सामनाचा चितरीकरन डिश्नार नहीं, कई टेकनिकली प्रोबलेम असु शक्तत, परन्तु लायू चितरीकरन मात्र प्रत्ते काला घरा-घरात पाहेला मिलेल मोबायल चा दोरे, पंचानी सामनाईला सुर्वात कराईची आहे, अधरने पंचा उमेश मांदरेकर आणी त्यांचा बरोबरीन दुसरे पंचा आहेते मंगेश तुरी अर्वी कोरगाव संगानन अनेफेक जिंकुन प्रतम फलंदाजी स्विकारलिये, त्यामले दुरुवा पार्षा गोवाचे ख्याडू शेत्रक्षन करने सेटी मैदानावरती सज्य जले, त्यांचा करनधाराला ल्याठीकानी विननती करतो की लवकरात लवकर त्यानी शे सामनेला सुरुवात करा सपर्देतले आप पहला ओर मदे जो ख्याडू तीन शटकार मारेल, यहां साथी एक बक्षी सालेला है सहा सहा शटकार अब बलस सबे निगुन जातो है सहा सहा शटकार सामना पंचानी अची दखल गयाचे, ख्याडू ने अची दखल गयाचे, आणि सामनेला लोकर अतलोकर सुरुवात कराईची आए एलो याडिकानी जर गोलंदाजाने पहला विकेड गतला, तो सनमाननी या समिर जी नलावडे, यांचा कड़ू दो नाजार रुपेच पारितो शिकाए आणि भलंदाजाने जर पहला शटकर मारला तो समिर रुपेच आइलो तो गोलंदा दने ज़र विकेट काल ला तो ते बक्षिज गोलंदा दना आंड फ़लंदा दने जचटकार मारला तो पहील बक्षिज हलो पहले और की पहली गिन लेकर गिरीश कोत्रेकर पॉइंट के दिशा के ओपर के लाई शत्रक्षक मावजूद है लेकिन पॉइंट और कवर के बीच में से बहतर टाइमिंग दिखवाते हुए फुटवर दिखवाते हुए सीधी गेन बाउंडरी के भार भेज़ दी चार रन क लिए तेंक्यो डिजे टाज जितकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया है आरवी कोरगाउ के टीम ने तो ओपन बल्लेबाज की जिम्मेदारी लेकर सुमिठ डुंग्रे और भुशन पाटिल और गेनबाजी की जिम्मेदारी लेकर गिरीश कोत्रेकर दुरूव पारस गोवा टिम का प्रतिनीदी त्वक करते हुए अर्वी कुरगाउ टीम के खेमे में इजले क्रम तक स्पोटक बल्लेबाजी मौजुद है तो यहाँ पर बहतर ओपन बल्लेबाजी जिसको क्रिकेट के परिवासा में साजेदारी कही जाती है तो साजेदारी बननी चाहिए बहतर गैंती टिपपा खाने के बाद अंदर की तरफ पूरी तरीके से चकमा खाया था बल्लेबाज भुशन पाटिल ने गौर से सुनो बल्लेबाज सुमिट डोंगरे ने विकेट कीपर ने भी चकमा खाया था लेकिन बाद में खुद को सवारा बैक अप किया और वापस बुलर के पास गिरिश कोत्रेकर फिर एक मतबा गैन बाजी की थुरा समा लेंगे सुमिट डोंगरे उनके सामने उठाकर मारने का प्रहास किया ओफ्ट्रिक के काफी बाहारती गैन मिड विकेट के उपर से खेलना चाते ते गैन और वल्ले का संपरगने हो सका गैन विकेट कीपर के दस्तानों पे समा गई बगर किसी रन से बगर किसी नुकसान से एलो याडिकानी लगातार दोन चेंडू पहले सुर्वा दीजे डॉट जा काड़ ले तर सन्माने ये बंडू हरने यहांचा कुड़न एक अजार रुपए जो भक्षिस होता अंत्याता मान करे धर तो गिरिश कोचरेकर धन्यवाद गिरिश फिरिक मतबा कॉमेंटरिक कक्षकी और से चले रफ्तार के साथ और दविकेट पॉइंट के दिशा के ओपर खेला कितना बढ़िया फुटवर कितना बढ़िया टाइमिंग तकनिक का इस्तमाल किया कर रहे है सुमित डोंगरे और उसी का नतीजा आपके सामने कुल मिलाकर दो रन का सयोग, दो रन की सयोग से स्कोर हो चुका है यापर छे रन, बिना कोई बिकेट खोते हुए सुमित डोंगरे के पास काबिल यातने टेनिस क्रिकेट जगत के बहतर बल्लेबाच के हस्य से उनको जाना जाता है कही प्रतियों गिता के दोरान उन्होंने Man of the Match, Man of the Series के किताब हासिल किये है और उनके जैसा बहतर चोटी का बल्लेबाच उपन करने के लिए मैदान के उपर मौझूद की दिखवाता है तो दर्शकों में उस्साह पैदा होता है काउ कॉर्नर के दिशा के उपर कितना बड़िया टाइमिंग, कितना बड़िया फुटवर्क, सीधी गैन बाउंडरिक के बाहर चलती हुई चार रन के लिए असला पुरा किया है आरवी कोरगाउ के टीम ने उपन बल्लेबाज की जिम्मेदारी लेकर सुमिट डोंग्रे और भुशन पाटिल बहतर बल्लेबाजी का धावित्वा निभा पाते हुए अपनी और से पूरी तरीक से कोसिस किया कर रहे है गिरिश गेंदबाज के हासियस से लेकिन दिशा ही न गेंदबाजी और उसी का बहतर समाचार लेते हुए पॉइंट की दिशा के उपर खेला और खेलते ही एक रन भाग कर पूरा किया एक रन की सयोग से पहले और का खेल पूरा होने के बाद बीना कोई विकेट खोते हुए आरवी कोरगाओ के टीम ने स्कोर खड़ा किया है ग्यारा रन क्रिकेट निगाओ से भी खेली जाती है करनल सीके नाइडू से लेकर विराट कोईली तक कई है इसे बन्लेबाज मैंने देखे है जो निगाओ से क्रिकेट खिलना पसंद करते है लेकिन उनी में से एक बंदा हमेशा याद आता है जिसका नाम था नमा पतवडी बंदे को एक आक थी लेकिन उसी एक आक से मैदान के भीतर जाने के बाद अनहोनी को होनी बनाने की काबिलियत रखते थे पतवडी मैदान के बाहर भी उसी एक आक से तीरी चलवाया और हशिना को शर्मिला टागोर जैसे हशिना को खायल बनवा दिया और जिन्दगी नाम के स्टेडियम के उपर संसार नाम की लंबी पारी खेलते हुए दो सेंचुरिया मुकम्मल की पहले शतक का नाम था सेप अली पतवडी और दुसरे शतक का नाम था सोहा अली पतवडी गेंदबाच का नाम है सागर कामली आते समय कई बाते लेके आता हूँ लेकिन सिमिट और के मुकाबले में कितनी गेंदे कितने विक्तों का पतन हो चुका है कितने ओरों का खेल पुरा हो चुका है उसी का लिका जोका पेशकश करना पड़ता है बैटिंग चॉइस पावर पले और इस ओर में जितने हो सके उतने रन अपने टीम के लिए बात माईने रखती है उसी अंदाज में बल्लेबाजी करनी पड़ेगी दोनों भी बल्लेबाजों को लेकिन बैटिंग चॉइस पावर प्ले का ओवर डालने के लिए गेन सुपुर्द की गई है सागर के पास सागर को सागर मन्थन करना होगा तबी रनों के उपर अंकुष लग सकता है दबाओ की कड़ी तोड़ना मुश्किल बात साबित हो सकती है और उसी मुश्किल घड़ी में बिक्तो का पतन भी हो सकता है लेकिन ये बात जो कुछ मैदान के उपर होगी उसी का लेका जो का कॉमेंटेटर के हास्यस से मैं पेशकश आपके सामने जरूर करूँगा क्रिकेट के बारे में भाकित करना गलत बात साबित हो सकती है को की क्रिकेट या इसा खेल है हर दर्शक को और खिलाडियों को पागल बनवाने की काबिल्यत रखता है बुशन ने बहतर खेला है स्क्वेरले गंपार के भगल से सीधी गैन चुम्मा चुम्मा दे दे बाउंडरी के बाहर कार्पिट के सारे थैंक्यों डिजे ओपन बल्लेबाजी बहतर चलती है तो हमेशा गौरडन ग्रिनेज गैसमन है उसका नाम जुबा के उपर आता है जो वेश्ट इंडिज का प्रतिनी दित्व करने वाले दो चोटी के बल्लेबाज हो कर रहे है उसके बाद ऑस्टेलिया टीम का लेका जोका पेशकश किया जाए तो डेविड बोन जेप मार्स का नाम जुबा के उपर आता है अपने जमाने के काबिल एतारी बल्लेबाज हो कर रहे है उसके बाद सनेज जैसुरिया रमेश कालो वितरना स्रिलंका टीम का प्रतिनी दित्व करने वाले दो चोटी के जाबाज बल्लेबाज जो ओपन बल्लेबाज के हासियस से जाने जाते ते पैचाने जाते ते अमिर सोयल, साइध अनुवर, पाकिस्तान टीम का प्रतिनी दित्व करने वाले बहतर ओपन बल्लेबाज कहिलाई जाते थे कितना बढ़िया फुटवर, कितना बढ़िया टाइमिंग सीधिक एन बॉंडरी के बाहर चार रन के लिए उटाकर मारने का प्रहास किया, शौट ठड़ मैन के उपर गैन चली गई सीधि विकेट को लगती तो रन आउट के रूप में विकेट का पतन हो सकता था भाग्य शाली रे, सुरक्षित अपने जगा के उपर सुमिट डोंग रे कुल मिलाकर अभी तक का दूसरे और की कितनी गेंदे डाल चुके है तो स्कोरर जी बतवा रहे, चार गेंदे डाल चुके आने की दो गेंदों का अभी भी खेल बाकी सुमिट डोंग रे और भूशन पाटिल बहतर फुटवर दिखवा रहे, बैटर टाइमिंग करवा रहे है शरीर का संतुलन बहतर है और खास करके उनकी निगाए कितना बढ़िया बल्लेबाजी का दावित्वा शेत्रक्षन उतना ही बढ़िया करने का इरादा था लेकिन उनके सर के उपर से सीधी गेंबाउंडरी के बाहर चलती हुई 6 रन के लिए सुमेट डोंगरे कुल मिलाकर 27 रन बिना कोई विकेट खोते हुए पहले और का खेल पुरा हो चुका है दूसरी और प्रगति पत के उपर और दूसरी और की आखरी गेंड डालने के लिए सागर चले उटाकर मारने का प्रहास किया गेंड आउफ्सरी के बाहर चली गई लेकिन गेंड और बल्ले का संपरगे ने हो सका विकेट कीपर ने बैक अप किया वापस बुलर के पास क्रिकेट जगत में कही ऐसे खिलाडी होकर गए जिनोंने मरने के बाद भी क्रिडा जिन्दा रखी थी उनी में से एक बंदा हमेशा याद आथा है जिसका नाम था मालकम मार्शल मार्शल करकरोक से पिडित थे माउथ उनके आखों के सामने खड़ी थी तब ही उन्होंने अपने बीवी को कहा मरने के बाद मुझे जिस जगा के उपर आप दपना होगे उस वकत मेरे हाथ में गेंद रख देना मार्शल की माउथ हो गई मरने के बाद दपना ते समाई जैसे ही मार्शल ने कहा था उसी तरह मार्शल के बिबी ने उनके हाथ में गेन रख दी अंतविदी के चार दिन बाद मार्शल की बिबी घर में सोही थी तो उन्होंने नीन में एक सपना देखा और सपनों में हमेशा की तरह मार्शल तेज रप्तार गेन बाजी किया कर रहे थे वो साक्षातकार देखने के बाद मार्शल की भी भी रोने लगी उनके आखों से बैने वाले आसुओं ने सबुत दिया था कि मार्शल ने मरने के बाद भी क्रिडा जिन्दा रखी थी अंतिम मुकाबला चल रहा है और उसी अंदास से मिलता जुलता विहरन पेशकश करना पड़ता है लेकिन एक कॉम्बिनेशन होता है उसी अंदास में प्रयास रता है कि पेशकश कर सको लेकिन कही बाते होती रती है वो एक क्रिकेट का माहूल का हिस्सा रता है लेकिन जो मैंने फंकारी की टालिया गुंचते हुए सुनने का मौका मिला कुल मिलाकर स्कोर हो चुका है 28 रन बिना कोई विकेट खोते हुए दो और का खेल पुरा हो चुका है पाइनले की तरब खेली है जोरदार अपील और यहां पर देखो सुमिट डॉंग रहे आउट हो सुमिट ने पुल मिलाकर गेंदे खिली है 10 गेंदो का मुकाबला किया है और 10 गेंदो के उपर उरोंने रन निकाले है 18 रन कला क्रिडा सेत्र में कोई चोटा कोई बड़ा नहीं होता कंदे से कंदा मिला कर सपर करना पड़ता है तो मंजिल आखों के सामने दिखाई देती है बाद में मंजिल को चुने की मजा कुछ और रती है लगन से क्रिकेट खेली जाती है दिलेरी दिखवा कर क्रिकेट खेली जाती है तो भैतर क्रिकेट उबर के बाहर निकलती है चाहे टेनिस क्रिकेट हो चाहे लेदर क्रिकेट हो दर्शक चाहते है कि आखरी और की आखरी गेंता के नफा तुला काटे का मुकाबला उबर के बाहर निकल सके अईसा मुकाबला चलता है तो दर्शकों का देखने का तरीका कुछ और रता है गेनबाज के हास्यत से गिरिश कोत्रेकर और उनका मुकाबला करने के लिए नए बल्लेबाज आईस्ता इस्ता मैदान के उपर जाते वे सुमेट डॉंग्रे की जगा के उपर जिनका नाम है नम पाटिल नमित पाटिल अव्टिक के बाहर जाने वाली गेन को शफल होकर खेलना चाते थे गेन और बल्ले का संपरगे ने उसका गेन विकेट की पर के दस्तानों पे चली गई बगर किसी रंज से बगर किसी नुकसान से सिमिट ओल के मुकावले में कभी गेंदबाच हाभी होता है तो कभी बल्लेबाच हाभी होता है क्रिकेट और गेंद मैदान के भीतर नफी तुली रती है और उसी के अंदाज नुसार क्रिकेट खेलनी पड़ती है लेकिन ओखेलते समय सयम बरकरार रखना चाहिए दिलेरी बरकरार रखनी चाहिए तबी अनहोनी को होनी बनवाने की काबिलियत रख सकते है बल्लेबाच कुल मिलाकर स्कोर हो चुका है या पर 29 रन एक विकेट के नुकसान के उपर दो ओर का खेल पुरा हो चुका है तिसरी ओर प्रगति पत के उपर और तिसरे ओर की चार गेंदे डाल चुके है गिरिश कोचरेकर याने की चौती गेंड डालने के लिए तयार रिवस्विप खेलने का प्रहास किया गेंड और बल्ले का संपरक नहीं हो सका ये गेंड पाचवी डाली थी सयम बरकरार रखाता और कलपकता दोराई थी और उसी के कारण खेलते समय कापी दिक्कत में दिखाई दिये बल्ले बाज इस ओवर की आखरी गेंड बल्ले के बीजोबित लेकार कवर के दिशा के उपर खेला है कवर के शित्रक शकाकर बैक अप करना चाते तब तक एक रन की पुझे और इसी गेंड की सयोग से और इसी रन की सयोग से तिसरे ओवर का खेल पुरा हो चुका है तीन ओर का खेल पुरा होने के बाद एक विकेट के नुकसान के उपर पहले बल्लेबाजी करते हुए आर्वी कोरगाउ टीम ने स्कोर खड़ा किया है 30 रनों का तीन ओर का खेल पुरा होने के बाद एक विकेट के नुकसान के उपर आर्वी कोरगाओ पहले बल्लेबाजी करते हुए रन बनवाए है तीस रन तो पहले तीन ओर का विहरण मैं हिंदी के परिभाशा में राजा समन आपके सामने पेशकश करते हुए चला आ रहा था तो आगे के तीन ओर का विहरण पेशकश करने के लिए मेरे सयोगी कॉमेंटेटर प्रदीप देवुलकर मराथी के परिभाशा में माइक्रोफोन के उपर मौझुद की दिखवा रहे प्रदीप धन्यवाद, धन्यवाद, समा लोचकान साथी खास असा बक्षी सालेला है, समा लोचकान साथी जे साब ओल स्परदे मदे टाकले जातात, तर त्या साब ओल चा दर्म्यान, 25 सेकंद आपन जर थांबत असाल, तर आपले साथी 50 रुपाच बक्षीज, बंडु जी हरने अनी जाइर के लिला है, साब ओल चा मदे, पाच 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 असे, 50 सेकंद आपन थांबत असाल, तर आपले साथी 50 रुपाच बक्षीज, बंडु अर ने जाइर के लिला है, धन्यवाद, अर्वी 11 कॉरगाव वीपक्ष दुरवापार्सरे गोवा, गोवार राज्या तिल दोन पारंपरिक प्रतिसवर्दी, आमने सम्ने एतायाँ, मैधन वर्थी पाहिला मेतायाँ, तो भुशन पाटिल, तेचा साथिल, नमीट पाटिल, तुर्भे नवी मूंबाई, इतना है, बिलोंग करनारे ख्याडू यावी प्रतिनी दित्व करता है ते अर्वी 11 कोरगाव क्रिकेट संगाच्च यावी गनपती एंड करना गोलंदा सज्ज होतो है तो सागर कंब्रे नवचा मैन प्रम लांजा इतुन बिलों करद रहा क्याडू मत्र प्रतिनी निदित्व करतो है तो द्रुव पारसे गोव संगत्च पहले वहले चंडु वर्थी सुरेक फटका निकतो है चंडु जातो है लोंगलेक सीमा रेशेचा दिशने साहा दवन साटी जिल्ला परिसिजडा माजी मैलाव आरोगे सबापती अनि विद्यमान जीपस सदश्या सो सावीलों के मैडम यांचे गडून एक हजार उपएज बक्षी साले चलक तीन शटकारन साटी भूशन पटिल जाचा नाव वर्थी तबल नव बाइक्स एक फोर विलर जला टेनिस क्रिकेट वर्थी अतप्रंत ही बक्षी सुरुपत मेली तो जल्वा इतकरिश्मा पहला मेतों भूशन पटिल जाँ महतुपूर्ण सामन्यात एक अक्रमक्षैलीचा फुलन दा सैयाम त्याज बरबर अक्रमक्ता ही नसा नसात पहला मेते ती भूशन पटिल जी यावी सुरेक चंडू ड्राहव केले जातों चंडू जातों डेप लोंग अप परेंत चंडूची परती ही वेगाने होता न दी तो अर्वी 11 कोर्गाव क्रिकेट संग सटी गोवर राज्यतिल दोन बलाढ्य संग मातर आज उबेट आकता है ते रामेशुवर प्रतिष्टान मिड़बावचा महा करंडग हा कुनाचा हाती उन्चावला जायल हा निर्वाना तेनारा सामना अर्वी 11 कोर्गाव द्रुवा पारसे गोवाग संग मादे दोनी संगन मादे टेनिस क्रिकेट विश्वा तिल रती महारती व्यावसाइक क्रिकेट कसा खेल्ड जात याचो जोलन्त उदारन या ग्रीन पार्क मैदन वर्थी पाहला मित आज ते रामेशुवर प्रतिष्टान चाप्सवर दे य खेर चेंडू जातोई डीप लोंगां सीमर रेशेचा दिछने साधवा अतिशे सुरेक फटका मनवलागेल नमीत पाटील जेचा नाव वर्थी चार बाईक सपलेला पाहला मित आज मैन अब द सिरीज अनि मैन फ्राम तुर्भे नवी मुंबाईचा हा शिलेदार पाहला मित आ सांगिक धाव संक्या धाव पलकावर पाहला मित आज ती त्रेचाइस धावा एक गडेचा मोबर ल्यात यावी सुरेक चंडू सुरेक परती करतो है उजवेहा तचा गोलंदाज तो सागर कामले यावी याँ चंडू वर्थी पुर्णपने स्तब्द रहो लगता है ते फलंदाज नमित पाटिला तुर्भेचे दोन महान ख्याडू या टेनिस क्रिकेट विश्वातिल जैंची नावो ही आधर अने घितली जाता है ते दोन फलंदाज या मैदन वर्थी पहला मीता है सलमी विर भुषन पाटिल तेल साथ देन सटी तेचा संग सती दार शिले दार हाँ नमित पाटिल स्ट्राकेंडला या ही वी सुरेक चंडू उजवेश्टि वर्था एक्रास दे लाइन खैनेचा प्रेटन बहुदा नमित पाटिल चा फस्तन दिस्तोए निर्धाव चंडूने संगता होता ही ती गोलेंदा सागर कम्रे चा गोलेंदा जी वर्ती पहलेवेला चंडू हां महागडा ठरले नंतर सुरेक परती ही सागर कम्रे ची दुरूवा पारसे गोवाक संगत्स आज प्रति निर्धित्व करतन दिस्तोए तो यह रामेशुवर प्रतिष्टान मिड़ी बाउचा मैदन बरती शट क्रमंक चाउत पाहिला मीत आए एक मोठी धव संक्या उचा यावी रिवर्सिप चा फटका खेनेचा प्रहेतन पहले दोन चंडू है निर्धाव गनले नंतर चित्र विचित्र फटका पाहिला मीत आए तो नमीत पाटिलचा निधारी चार शटकंचा खेज समापत होतो है एका गड़ेचे मोबर ल्या त्रेचा इस धावा धावफल कवरत पहिले इनिग मदिल चार शटको 24 चंडू चा खेज समापत होतो न दिस्तो है सांगीक धव संक्या ही त्रेचा इस धवा एका गड़ेचे मोबर ल्यात जी आश्वासक सुर्वात हविवती आरवी 11 कोरगाव क्रेकेट संगा सटी त्या आश्वासक सुर्वात करून देता है दोनी शिले दार भूशन पाटिल तेचा सतीला नमित पाटिल आरवी 11 कोरगाव संगाची फोलंदाजी पाही लीत अतिशे खोलूवर फोलंदाजी पुनाजी कलंगुटकर मनोज नारवेकर सरके गोवार राज्यातील दिगत सक्याडू अजुनाई फोलंदाजी सटी इन बाके मात तो परेंत या मैदान अवरती 25-30 अवर केले जाता है ते भूशन पाटिल अन तेला सुरेक साथ देतो है तेस संग सतिदार तो नमित पाटिल यावी गोलंदाजी मदे बदल होतो है मैन फ्रम कल्लेंचा डावकर्याताचा फिरकी गोलंदा सुहास पवार शटक्रमांका पाट्सव यामचा कॉमेंटरी बॉक्स एंट करना हतरतना दिशतो है तो द्रुवपार से गोवसंग करना NCC कातरी चा मैदन वरती जाने गोलंदाजी बरुबर फोलंदाजी चीच समक दाखवली होती तो सुहास पवार यावी द्रुवपार से गोवकर्याताचा गोलंदाजी करतो है एक आक्रमक शैलीचा फोलंदाज भूशन पाटिला खर्या अर्ताने वेशन घाल यावी शाटब फोल्चा फटका चेंडु जातो है डीप मिडविकेटला शेवडचा शनी अखेर चंडु वर्ती ताबा मिलेवला जातो है चंडु ची परती ही विलेम बने बरे नमी एकेरी धावेची पावल ले दुहेरी धावनकड़ी वल्ली दुहेरी धाव संक्या ने सांगेक धाव संक्या ही पंचे चाईज धावा एका गड़ेचे मुबरला श्रटक्रमंक बाचव या कॉमेंटरी बॉक्स एंड करना हतर तो है तो सुहास पावर नवचा फोलंदाज डौकरतचा फोलंदाज भुषन पाटिल अतपरनत शुरेक फोलंदाजी आर्वी इलेवन कोर्गाव संगा साटी एका पाजुने खिंडल लडवतो या मैदन वरती आने एका मैराथान खेली चीजी अवशक्त होती ती आर्वी इलेवन कोर्गाव संगा साटी मातो आट करूई देतें न देशतो एक मोठा संळा मोटा ख्याडू समोर सुहास पावरसर का गोलंदाज संगिक 20 या दावसंके वर्थी फलंदजी करता न दिस्तोई तो भुशन पाटिल नवच फलंदास जब भुशन पाटिल चा नाव वर्थी तबल 9 बाइक्स मैन अब दसीरीज, एक फोर विलर कार असा टेनिस विश्वातिल एक मोटा खाडू पाइला मेतोई तो स्ट्राइक एंग्च दिस्टने यावी बुजवेष्टि वर्थी चेंडू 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 चे पाहानी करतोई जा चेंडूलास सांदा टू बान्दा मटलाततर वाउ गठरना नाई ती अधिरिक्त धाव अपले गोलंदाजी वर्थी खर्च करतोई तो सुहास पवर नमचा गुलंदास एक इरी धव संकेने सेचा इस धवा धाव फलकबरती एका गडेचा मोबदलाथ शटक्रमांक पाच्वा हे प्रगती पतावर यावी सुरेक फटका चेंडू जातो है डीप पॉइंचा दिशने डोलाचा पाटने लवत न लवत चेंडू सीमा रेशे पार करतो है चार धमन सटी अरवी 11 कोललगाव संग जला नशीबाची सुदैवाची साथ में आली प्रदम फलंदाजी करने चा निरना है तो खरे अर्ताने सार्ता के ठरह उतना दिश्तो है तो भूशन पाटिल नबचा फलंदाज सांगिक धाव संक्या ही अर्धशतक फलकावर लगताई आरवी 11 कोरगाव संग पन्नास धावा एका गड़ेचे मोबर ल्यात आरवी 11 कोरगाव संग ही अंतीम फिरीची लड़त प्रतिस्पर्दी पारंपरिक्स प्रतिस्पर्दी गोवा रज्जातील तो द्रुवा पारसे गोवा क्रिकेट संग यावी उजवेश्टी वर्ना चंडू थोड़सा आते नरा डावकराताचा फुलन दाजला उजवेश्टी वर्ना चंडू वर्सा गेतोई थेट विसावतोई तो एश्टी रक्षक एचा हात मदे जा चंडू वर्ती उत्तर नहोत दे भुशन पाटिल कडे संगिक धव संक्या स्तिरावली ती पन्नास धवा एक अगलिच्च मोबरल्यात यावी सुरेख चंडू टोलवला जातोई चंडू बरासकाल हवे मदे जेलकली सुआ गिरिश कोस्रेकर पाटिल साटी बाराचंडू 24 धावांचे बाहरदार खेली करून हां माघारी परत्तन दिस्तोई तो अर्वी 11 कोर्गाव संग साटी जी संगाने जावबदारी दिली होती ती जावबदारी पुर्णपने समर्तपने पेली संग एका सुसीतीत पाहिला मेतोई तो अर्वी 11 कोर्गाव संग पन्नास धावा दोन गणेंचे मोबदल्यात दोनी ही सलम विर माघारी परतले नंतर फोलंदाजी जावबदारी नमित पाटिल तेचा साथीला नविन फोलंदाज अमित नाइक हां मैदनात पावले तकत न दिस्तोई मदल्या फोले फोले तील हे दोन दिग्गस ख्याडू मैदनवर्धी पाहिला मेतायत या इनिंग ची सांगता ही आर्वी 11 कोर्गाव संग सटी कशप्रा करे होते सहा शटकन मदे किते धमनचा डोंगर हां मनोरा रसला जतोई तो द्रुवा पारसे गोवा संग सुमर जा गोवा राज्याचो पुर्णपने लक्ष हे यूट्यूप चा माद्य मातना सी रामेशुवर प्रतिष्टान मिडबावची मत्र अंतीम करंडग हा गोवा राज्या मदे कुट्चा संग घेवूने तोई या कडे मत्र गोमन्त्री कांच लक्ष हे लागुन राहे लेला सुहस पावर सज्जो तोई तो गोलेंदाज सटी यावी लोर फुल्टाचा चेंडू चेंडू टलवले जातो है डीप मिडवी केटला अखेर चा शेनी शत्रक्षकाला चेंडू चाकवा देतो है आनी चेंडू वन बावस प्रतिभा ही अनंत परिश्रमा सामावलेली असते अनी ती प्रतिभा या फलन्दजा कनना पाहिला मेत है ती अर्वी 11 कुरगाव संग साटी चोपन धावा धाव फलकवर्ती शटक क्रमांक हे पाचवा हतल जात है मैन फ्रम कल्लेंचा सुहास पवार हा डावकर हैताचा फिरकी गोलन्दाच यावी सुरेक चेंडू ब्लाखोल पंदैचा चेंडू पाहिला मेत है जसा दोन पाहिन मन्ना हा चेंडू एश्टी रक्षकाचा हात मदे जातना दीशत है निर्धाव चुम्डने सांगता होते ती सुहास पवार एचा गोलन्दाची वरती पहले इनिंग मदे पास शटक ती शंडून सके समापत चोपन धावा दोन गडेंचे मोबड लेत अनि या इनिंग ची संगता करना रह शटक अर ता जला स्लाग और मटला तर वावगा टर्नर नहीं त्या स्लाग और मदे जोकीम गिवन कुछसा गोलन्दाच गोलन्दाची करतो है द्रुवा पार से गोवा ऐसे यौर भी वीडियोस के लिए चानल को सब्सक्राइब करो और पेल आइकोन को दवाना बिल्कुल मिद बुलना ऐसे यौर भी वीडियोस के लिए चानल को सब्सक्राइब करो और पेल आइकोन को दवाना बिल्कुल मिद बुलना कंकवली चा बाजर पेट माइदन चीजी स्फर्दा अजीग के पदासा दावेदर ठलावता अंतीम समने मदे रन जंजर वाइब वाडी संगता फुलन वह पराभव के लावता अंतीम समने मदे मुकेश दास या इनिंगची संगता करनारे शटक है आतरेड़े जाते है दुरह परसे गोवा संगता विचार केला तर नकीच अधराने नाव घ्यावी लागता है लक्षा मोंकर संजो कंदल कर राज दाभोल कर एका पेक्ष एक सरक्स डैजलिंग मापसा संग पाहिला तर उजु नागवेकर परेश बरडे साहील धुरी यांची नाव नकीच अपले ओटावर यतना पाहिला मेता है मुकिश दास गोलंदाजी सटी सज्ज स्ट्राइकेंड वरती उजवेत चाप फुलंदाज यावी पहला चंड़ु हा उजवेष्टी वरती मातर वोल्लो रे नकवा होल्लोव लुए परस्तिती पहला मीते फुलंदाजाची अवित नाव चाप फुलंदाज निरनाएक गड़ेंचे मोभबत लेयाद शुवट चाटकत दून मोटे फटके निगाले तरह एक आवश्यक्ति धवसंक्या या भी सुरे एक फटका निक्तो आई चेंडु जातो आप लेक्सी मारे शिचा दिशने सहादवा आपन सांगितले होता कि देवीज ते 27 मार्ज मलवन चा टुक्योला बोल्डिंग मैदाना वर्दे एक मोटी स्पर्देचा आयोजन मजे बाबा परप मित्र मंडल अने त्याचे सर्वस सहकारी यांचे वतिन या स्पर्देचा आयोजन जाचा प्रतम क्रमांकाचा बक्षी ससेल 3 लाख रुपे और त्रितिय क्रमांकाचा बक्षी ससेल 1 लाख 15,000 रुपे अशा मोट्या रक्मेची स्पर्दा मलवन चा टुक्योला बोल्डिंग मैदाना वर्दी ये त्याँ 23-27 मार्च रोजी हम से कंट्ड़कवली वरून दिखिल या स्पर्देचा आनन्द गेता है अभी मांदरे कर तयनली सर्वस हकारी दन्यवाद आणि त्यानि खुब खुब शुबेच्चा पाठवल्याद यास पर्दे साथी अभी मांदरेकर अन्टेंचा सर्वसर कर्यानी स्री रामेश्वर प्रतिष्टान मिदबाव साथी या ठीकने जला सम्पदा विवाग सुप्निल घोलवे एंचा करून समालोचकाना पाच्चे रुपाई परित्षुषिक त्यास बरोबर दिलिप तलेकर मित्र मंदल एंचे कड़ून समालोचकाना 500 रुपाय जबारी तुषिक यह बहुती बड़ा नाम है गोवा पुलिस है यह गोवा के बहुती बड़ा काम अपने जिन्दगी में कर रहे है आज बहुती बड़ा काम इनको मैदान के अंदर करना पड़ेगा अपने टीम के लिए यानि कि धुरूपार से गोवा टीम के लिए तो स्ट्राइक पर रहेंगे मनोज नारवेकर अच्छा दिवसा मदे सर्वात मुटी धाव संक्या सासस्ट धावा यहोड़ा मोटा भला मोटा धाव संक्या पाटलाग हाँ धुरूपार से गोवाला कराईचा है 2003 मदे अपन वल्ड कप पाईला त्या वल्ड कप मदे जा पदतीना फलन दाजी केली रिकी पॉंटिंग ने अमला वटला होता कि रिकी पॉंटिंग चा बैट मदे स्प्रिंग वगरे ते आये का अमला पन खातरी नवती पन नंतर समदला तसक आई नवता रिकी पॉंटिंग चा बैट मदे शमता होती तैचा हाता ताकत होती मनून त्याने शटकार लगावले पहले एनिंग मदे देखिल आपन टसस पाईला जा पद्धती ने फलंदाजी जाली सुमीट डोंगडे असल त्यान अंतराम चा भूशन पाटिल असल अमीत असल सर्वानी देखिल बहारदार फलंदाजी केली तुम्चा मना मदे पन शंका अली असल की यहांचा बैट मदे पन स्प्रिंग असल का पन तसन आई है तेनची ती प्रैक्टिस है तेनची ते महनत है और ती तेन यहां मैदन अबरती दाखवली इस बार अच्छी कीन पाडिया गेन गवरेश की बहुत अच्छी कीन बाजी करते भी गवरेश नगवेकर इनके बारे में क्या कहूँ पहले मैच में भी अमोल ने बताया प्रदीप ने बताया जो मालवन के बोल्डिंग ग्राउंड मैदान के उपर मुकाबला हुआ था वहाँ पर जो सूपर ओवर का मुकाबला हुआ था सूपर ओवर में इजाज खुरशी कृष्टना साथपुते और आकाश तारेकर जैसे बल्ले बास थे उनको चार रन नहीं दिये करने को सिर्फ तीन रन दिये थे पिर एक बार सूपर ओवर टाई किया था ये बल्ले का बाहरी किनारा लगा है और लगता है आपर मनोच को मैदान के बाहर जाना पड़ेगा बैट लग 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 येस ठीजे अच्छा दियू समद है अपली ही स्परदा जवर जवर यूटूब द्वारे एक लाख बतीस हजार लोकानी पाही लेली आए एक दा जोरदार टाले हूं दिया स्री रामेश्वार पतिस्टान मिडबाउचा सर्व कार्य करते हैं साथी सन्माननिया भाई नरेजी सन्माननिया शैलेजी लोके अनि तैन्हे सर्व सह कारी यहांचा अतक प्रयत नातों या आशा भला मूटा स्परदेचा डे नाइट स्परदेचा जी सिंदुदुरुक जिल्यातील या वर्षी ची पहिली डे नाइट स्परदा अनि त्याचा यहद भाव्य दिव्य आयो जन आनि शिवट्चा सामना मैदाना मदे आणी एवडी विवर्स आपलेला मिलता है खरोखरेच स्री रामेश्वर प्रतिष्ठान मेडबाऊचे आमी खुब-खुब आबारी आहोत जानी एक चांगला खेल चांगली स्पर्दा या ठिकानी तैनी पूरुनतवात नेली लिया है शिवट्चा सामना महिदाना वर्ति जो की ओवर नंबर टू दूसरा अवर प्रगति पर है गवरिश नागविकर गिन बाजी मूर्चे पर सामने बल्ले बाज नए बल्ले बाज आये है कवर की दिशा में खेला है एक्स्ट्रा कवर की दिशा में गें जाती दूसरा रन यहाँ पर लेना चाहते थे हरीश लेकिन इंकार किया यहाँ पर साथी बल्ले बाज पुना जीने तो अताची जी सेकर्ड इनिंग आये तेचा साथी प्रतिक शटकर साथी गनेश साथम भाई नरे आणि दिलीप दलेकर जी यहाँ चाड़ून प्रतिक शटकर साथी पाच्छी रुपय चो बक्षी साले यहाँ इनिंग साथी धन्यवाद दो ओवर का खेल यहाँ पर खतम होता हुआ दो ओवर का खेल खतम होने के बाद रन है दो विकेट गिरने के बाद एक डजन रन यानि कि रन है सिर्फ बारा आपको पीछा करना है अब गेंदी पाची है चौवीस और चाहिए पच्पन यास डीजे चौवीस चेंडू पंच्विस दादा धावा आपको राच चौवीस चेंडू पंच्विस दादा धावा एक मुठा आवान दुरूपार से गोवा संगा समोर अब स्ट्राइक पर रहेंगे यहाँ पर पुना जी कलंग उटकर जिनके बारे में क्या कहूँ बहुत ही घातक बल्लेबाज है 15 अगस्ट 2021 में नारवे में इक ही मैच में 13 सिकसर जंडने का काम इनोंने किया है क्या बात है बहुत ही घातक बल्लेबाज है और इनका जब बल्ला चलता है न तो गेन उट्टी नहीं उड़ी जाती है ऐसे ये विस्पो टक बल्लेबाज है हम सब के प्यारे और चहीते खिलाडी ये लॉकान की शेतर में गेन जा रहे है वहाँ पर खिलाडी तैना थै दूसरा रन देखेगा लेना चाहते है लेकिन पुना जी ने इनकार किया एक रन की सायता से स्कूर बढ़ता हुआ 13 भारत देश मेरा हम सब का माप के जगा स्कूर होता हुआ बढ़ता हुआ 14 रनों के उपर अगली गिन लेकर फिर एक बार हमारे दूर वाले छोड़ से विकी भोईर और उनके सामने बल्ले बाज रहेंगे हरीश ये खुपसूरत शॉट है बहुत ही देखने लायक शॉट लेकिन फिल्डर वहाँ पर तेना थे बढ़िया फिल्डिंग थो देखेगा कितना बढ़िया लेकिन क्या होगा अमपयर का इशारा अभी बाकी आना है शायद नोट आउट का इशारा अमपयर ने किया यहापर पैर लग चुके थे यहापर क्या निगाए है हमारे अमपयरों की बात की जाए तो इस प्रतिवकिता में उमेज जी मांजरेकर, मंगेज जी धुरी, दीपक जी धुरी, एम्रोज अलमेड़ा सर, सुशील शिडगे यह सबी जो हमारे अमपयर है पाच अमपयर मलवन के रहने वाले सबी ने बहुत ही बढ़िया अमपयरी की इस बार देखेगा कितनी निगाए चोकनी थी इनकी तो विकी चले फिर एक बार गेन बाजी का भाहर सांबालने के लिए सामने बल्ले बाज हरीश के लिए गेन, अच्छ गेन टिपका खाने के बाद नीची रहती वही विकी भुईर ने आज बहुत ही प्रबावीत किया है कापी बढ़िया गेन बाजी करते हुए जितना बड़ा इनका नाम है टेनिस क्रिकेट जगत में उतनी बढ़िया काम आज मिडवाव के इस मैदान के उपर करते हुए पिर एक बार चले पड़िया गेन बहुत ही पड़िया गेन यह देखिएगा गेन मेरे खाल से दो टांगो के बीच में से चली गई डॉड बॉल यहाँ पर पुन्ना एकदा याटिकाने बक्षी सेता है दिली भाई दढेकर गणे 60 मानी भाई नरी यहाँ चाकड़ून प्रतिक चवकर साथी पाच्शे रूपे तो यह मुकाबला थोड़ा कठीन लगता हुआ दुरुपार से गोवा टीम के लिए क्योंकि आपको तोड फोड बरी वाली बदले बाजिक करनी पड़ेगी तो ही माच में वापसी कर सकते है तीन उवर खतम हो चुके है तीन उवर खतम होने के बाद रन है दो विकेट गिरने के बाद सिर्फ अठरा रन बचे हुए अठरा गेंदो के उपर 49 रनों की जरूरत है बहुत ही कटीन लक्ष है लेकिन यहाँ पर मेहनत करनी पड़ेगी पसीना बहाना पड़ेगा तो ही आप जीट सकते हैं आगे का हाल सुनाने के लिए हमारे स्थ यहाँ पर मौजूद है अमोल जी जमदाडे अमोल जमदाडे अपला हार्दिक हार्दिक स्वागत करतो है तुमी बक्तात रामईश्वर पतिष्टान मिडभाव अयोजी अंतर आजरेस्तरे डे नाइट औरम टेनिस बॉल क्रिकेट्स परदेचा हा अंतीम महा मुकाबला अंतीम महा मुकाबलामदे कोन जिनकेल एका बजुला 12 पारसे गोवा दूसरे बजुला आरवी कोरुगाव गोवा आरवी कोरुगाव गोवा संगाने सास्ष्ट दवांच तावपलकावर्दी दौसंके ज़लकोवलिया सदुसष्ट धवांच लक्ष दिलाई दुरुव पार्सी गोवा संगा समोर अनि विजयासाटी समी करनालाई अट्रा चेंडू वो एकोन पन्नास धवांच अट्रा चेंडू एकोन पन्नास धवा विजयासाटी अवस्चक दुरुव पार्सी गोवा संगाला शम्ता आहे दुरुव पारसी गोवा संगा चा फलन दजान मदे हानी दुसर्या बाजुला आत्ता प्रंद तीन शेटकान मदे तरी हवी जालाए आरवी कोर्गाव गोवात असंग डामेश्वर पत्तिष्टान मिडबाव चा मादे मातुन क्रिडारसीकान नी बहुदा याचा अंदाज बनला की सामना एकतर पी हुईल की का है मतर क्रिडारसीकान नामी कोमेंटरी बॉक्स मदुन सांगुई इच्चितो जा वेलेला चेंडु कमियानी धावा जास्ता असो चित्र अस्त त्या वेलेला पुनाजी कनगुटकर्चा अफ खेल हा निच्चित पनाने दूगुणा होतो डबल होतान आपनेला पाहतो आने दुसरे बाजुला गोलंदाजी मार्क वरती गौरेश नागवेकर सज्ज होईल गौरेश नागवेकर बोलिंग मारक वते ठीकामचा कमेंटरी बाक चेंड करुण अटरा चिंडुवा एकोन पन्नास धावा ही विजया साथी समी करन गौरेश ठीकामचा कमेंटरी बाक करुण सज्जोईल तेचा समोर विसपड़क आकरमच फलंदाज हरिश स्ट्राइकिंगे इनला यवड़ेला पुनाजी स्ट्राइकिंगे इनला पुनाजी आहे फटका पुनाजी चा फसलाए अनी बहुदा पुनाजी चा फसलाए अनी बहुदा अब गात जालेन अंतर रामेश्वर प्रतिष्टान मिड़बाव ची रुग्णव आही का तेटेकानी लगेजस उपलब्द केली जाते शीव जेंदी चा उस्तव देकिल रामेश्वर प्रतिष्टान मिड़बाव ने अगदी जलोशा मदे साधर केला रामेश्वर प्रतिष्टान मिड़बाव चा मद्ने मतुन आपन डे नाइट औरम टेनेजबल केकेट्स प्रतिचा थरार अनुबह तो है गजबा देविच्च मंदीर देकिला है मिडबाव मदे रामेश्वर मंदीर आहे गोरक्ष मंदीर देकिला है ग्रीन पार्क मैदान जे मिडबाव गाउची आन बान शान आहे मिडबाव मदे MTDC देकिला अपन पहतो है 25 तबल श्रद्धा स्ताने आहेत मिडबाव गाव मदे आनि पक्षी निरिक्षान केंद्र देकिल जाक्तिक दर्जाच गोशी धले सिगल पक्षी या सिगल पक्षयाचा बचाव करने साटी अपन पहतोई गोशीज धालेल जाकतिक दर्जाचा पक्षी निरिक्षान केंद्र अन्नपुना नदीचा मुखा जवल हे पक्षी येतात अक्टमबर ते जानेवरी दर्में अन्तेंचा वास्तव्य अस्त आनि दक्षीन चीकाशी मंजे कुनकेश योतर ठिकान देकिल आमचे रामेश्वर मीडबाव पासुन केवल आठ किलोमेटर अंत्रावर्ती आहे भगविती चा मंदिर मुणगेटी देकिल आहे कोत कामते देकिल आहे कार्तिक स्वामीच मंदिर आहे आनि काल भहरो मंदिर देकिल आहे मंजे तबल 25 स्थान अपन पहतो श्रद्दा स्थान आहेत मीडबाव गाव मदे गोलंदाजी मारकोलती गउरेश नागविकर सज्ज जहलाए भरकटलाए गोलंदाजी मादे तोड़ासा वेग अतिरिक्त वेग टाकनाचा प्रहत्ना अमदे गोलंदाजी वर्टस नियंते न भरकटलै अमिस साथ तेने सांग्तो की बोलताना जिबे वरती नीयंत्रन गाडी चलव ताना वेगा वर नीयंत्रन आस्ति खूब गरजेचा अस्त अत्रिक्त धावनी गोलंदें ले दंडित के लाई पंशान न आनि धावुसेंके मतर गिलिया धवपल कवर 21 धावा 21 धवा साथ आउपलक विजयासाटी तबल सदुस्ष्ट धवांच आवुश्यक्ता यावेला बैट्च स्लाट मदे अड़ी चेंडूचा खाली सुमीत डोंगडे उतकुष्ट आपन जेल पहिला जाचावरती गाना देकिल होता सुमीत डोंगडे पाईजे ते उड़्या दिड़कया देई इन तुलारे सुमीत डोंगडे मैज दिंकुन दाको मलारे सुमीत ची उतकुष्ट खिली आपन पहिली सोला धवांची तुमी जे मंडब डेकोरेटर पहात होता ते भगवटी डेकोरेटर ची गुरु घाड़ी एंचा मादे मातुन सुगम संगीत दिकिल तुमी आएकला डिजे चा मादे मातुन अभी जी जादाव जे इचल कर्णी होर आमचे यस्पर्दे मेदे दाकल दाले होते लावी प्रेक्षेबन तुमी पहिलात संतोजी नानेकर गवरव सावन प्रशांत पवार दिपेज दुले प्रतिक मुसले रोहीत माड़ी आँचा मादे मातुन अमचे सोबद गुनल एखन करद होते शाषांक फातक रुपेज देसाई निकिल सावन्द प्रभाकर मिडबाउ कर तेस बदनी गौरव आणि पारस हे देकल आमचे सोबद गुनल एखन करद होते तैंसे देकला मिस सोगत करतो है कोरुनाच्या कालावधी मदे केलेल रामेश्र प्रतिस्टान मीडवाऊ चा या सर्वो शिली दर्यांच काम आपन निशीत लक्षाट थेऊना राहोत खूब चांगल काम या रामेश्र प्रतिस्टान चा सर्वो शिली दर्यानी केले भाई जिनरे आनी शैले जी लोकी साहिबांचा मार्ग दर्शना खाली या वेला ड्रावु केले फटका तितकत सांगलो चपल शेत रक्षन सुमीत डोंगडेचा केवल दोन धावा निक्तिल मैधना चाहत मदे उपस्तित तमाम किडार सिकांज पुन्याग दा कोमेंटरी बॉक्स मदे अपन बादल चाहुदर यांचे देकल समलो चन ऐकलात सुन्दर चेंडू, अतिशा, सुरेक, चेंडू, मतर तोड़सा दिशा हीन भरकट लाई, दिशा बदल लिया, दशा देकली बदल लिया, दंडित केले गळून दजला आणि दावु संके गिले दावपलकावर 24 धावा 24 धावा दावसंके धावफलकरदी मी बक्तेत, रामेश्वर पतिश्टार मिडबाव चमाद्य मतुन, मतर एकादा चमतकार फलंदाजी करनारे संगला कम्ब्याक करून देल का दुरूव पारसी गोवासंक थोड़सा आड़सो निमदे सापणिल मतर डूबिनारी नौका कोंता फलंदाज किनारे वर लावेल अरवी कोरगा गोवसंक चा विरोधा मदे कोल लडेल बाजी प्रभु देश्ट पांडी लिल्ला होता खिंड लडवली होती यावलीला दुरूव पारसी गोवासंक साड़ी कोंता फलंदाज बाजी प्रभु देश्ट पांडी प्रमाने खिंड लडवेल याची उस्तुकता है क्रिडा रस्तिका अनुमदे गौरेश नागवेकर बोलिंग मार्क वर सुन्दर चेंडु खुल टेप पेचा ड्रावी केले दिशा दिली है चांगल शेतरक्षन आपन पहतो है स्कीन वरती वस शेतरक्षन केले नंतर केवल एकेरी धाव वीत अलंग तो कार्पेट सा फटका होता जमनी लाग दी समांतर चेंडु गेला अनि त्या नंतर मातर एकेद धावनी सांगीक धाव पलक वदारतो है 25 धावन वर 25 धावा दाव संके धाव पलका वरती तुमी पहता है आमचे आपीजी चौगुले साटमे याडिकने उपसिता सांगल शर्टक त्याने हतलले सूपर ओरत शर्टक बाबपर बित्रमंडाचे स्पर्दे मदे त्याने केवल तीन धावा दिले होते चार धावन चावुशक तस्तना तोचा गोलोंदा राहे गौडेश नागवेकर असुंदर चेंडु अत्तीश सुरेक चेंडु यावेला मत्र एक गोवयाचा विजेता मिलना राहे दोन पारग पान प्रतिसपर्दी एक मेकांचे विरुधामदे अमने समने अले होते दुरुव परसे गोवा अनि आर्वी कोरुगा गोवा ये दोन पारंपारिक प्रतिस्पर्धी एक मेकंचे विरूदत लटत न दिस्ताद प्रारंबी चा दुस्रेनिंग चार शेटकां चक्षे थमला अनि सांगी की दाउसंक्या पार्श्ट दवांचे उत्तरमदे साउ वीजधावा जा कौटर फाइनल मजे उपा उपांते फेरी चा लड़ती मदे चतूर या फलंदाजे ने खूप चांगली बहरात फलंदाजी केली होती तो चतूर तुमी बक्तैत नौ स्ट्रैकिंगे इंड वरती अमोल आने चतूर बदल संगाईचा जले आतर यास परदे मदे मला वाट जास्ती जास्त जावा दर कोणाचा अस्तिल त्या चतूर चास्तिल मला वाट चौशस्ट धावांची बहारदार खेली त्याने केले ली आया आतर परेंत अले अकरा चेंडू एकेचाईज धावा खूप मोटा आवान शाम जी यहुड़ा मोटे टार्गेट सा पाटला करने मनजे हत्तीला अपले डोके वरती उसलून गितले सरका है खूप मोटे टार्गेट सा पाटला करतो है मैदना चात मदे द्रूवा पारसे गोवा चेंडून चा खेल खूप कमी आणी धावांची अवशकता खूप जास्त स्कोर बढ़ वरती अमुल खूप मोटे धावांचा पाटला कराईचा है अणी हे मोठा आवान कठीन आवान हे द्रूवा पारसे गोवा संगा समुर अणी या स्पर्देची जाने सर्वोच धाव संक्या बनाव लेली आए तो चतूर मैदना मदे आए तेचा वरती देखिल आशा अपेक्षा अस्तिल काही तरी करामत करावी लागेल त्याला चमतकार करावा लागेल अणी नहमी मतले जाता चमतकार को ही नमस्कार करते हैं लोग तो चमतकार या ठिकानी चतूर करेल का पन आमचे प्रिक्षक पहा परतिचा प्रवासला निगाले ले आहे सर्वाना विननती आहे आपन घरी जाता आती सुक्रुप जा सावकाज जा शाम जिन्दगी को जीना है तो ऐसे जीओ कि फिर जीने का मोका ना मिले और मैदान के अंदर मैच खेलनी है तो ऐसी खेलो किसी को हराने का मोका ना मिले मैदाना मदे चेंडून चा खेले खुब कमी अनि धावान च अवशक ता खुब जास्त स्कोर बढ़ोरती द्रूव पारसे गोवा संग या मैच मदे याच शटका मदे जे काही तुम्हाला करायता असेल ते याच शटका मदे कराव लागेल चतूर चालाक नॉन स्ट्राकिंग याच श्लाट मदे चेंडूला पाटवलो ता मिडिविकेट शेत्रा काउक शेत्रा मदे चेंडूची परती आले चांगल शेत्रक्षन तुम्हाला वाटलो ता कि कदाची चेंडू सिमर्चय पलिकडी जाईल मत्रतस जाल नही चेंडू चतूर चालाक सज्ज होईल तेचा समोर अंगत पाटिल यावेल अउडवले चेंडूला पाटवले चेंडूचा खाली शेत्रक्षक मिडिविकेट शेत्रा चतूर चालाक परदे दर्म्यान एक किम्ती मोबाईल हरव लेला है जर कुणाला सापडला असेल तरिया व्यास्पीटार जवला आनूंद याईचा है बिंदास्त मुस्कुराओ क्या गम है जिन्दगी में टेंशन यहाँ किसको कम है अच्छा या बुरा ये तो ब्रहम है जिन्दगी का दुसरा नाम कभी खुशी कभी गम है मुश्किलों से कहे दो शाम उल्जाना हमसे हमें तो हर हाल में जीतना आता है सुन्दर चंडों अंगत पाडिल चा सबमरीन दिलेवरी अंगत पाडिल ची अंगत पाडिल चा अंगत पाडिल ने खरयारतने यास परदे मदे रंगत आनली होती या स्चेट रक्षन काना रसंगला दुरू अपर से गोँ असंगला खरयारतने यास परदेत जाने जानसा अभान जिवान ते ठेवला होती तो अंगत पाडिल तुमी बक्तेत गोलंदार जी मार्क वर खराब अंगत पाडिल चा अतादों चेट निसटलाई पंचानी नोग ओल्सा सिगनल दिलाई अनि अत्रिक्त धवान नंतर गोलंदाचे जक्मे वर्ते किल मीट चोल्ड दौसंगे गिलिया धवपलक वरती 30 धवा विजया साथी सदुसष्ट धवान चा अभुशक्त अस्तनाथ 30 धवा असा धवपलक धवशंगे वरती जड़कताना जीस्तो द्रूवा परसे गोवा विपक्षा अर्वी कोरगाव गोवा राजातिल दोन पारम पर एक प्रतिस परदे एक मेकांचा विरोधात आमने समने आले होते आँ देखे जरा किसमे कितना है दम आमोल अर्वी कोरगाव चा संग हा जवन जवनड करतिया से आरवी कोरगाव बदल संगाईचा जला तर आमरें विनोज जी घरमल कर यांचा हा संग अरवी ये तंचा मुली है नवा अर्वी हेके step अ मराटी मते अर्था जल पाणी असा तै hepsi आणि ते असो सुन्दर नाव तेनी आपले मुलीले अठेवले हैंची छूटी मुल्गी है पाच वर्षाची असेल परन जेवा पासून तीचा नावबरती हाँ संग खेड़ा हुता है अत्ता परियंत जवजवड एक लगाचे जा स्पर्दा अस्तिल तेया पासूस्ट वेड़ा ती विज़गी जाले लेज़ एक दा जोरदार टड़ा हुन जाओ जया आमचा विनोजी हर्मलकर यंचे साथी अन्ट यंचा पूर्ण संग साथी आरवी कोरगाव गोवा संग साथी सहा चेंडू 36 धवा तुमचा अंगा मदे आतामत्र यूरा सिंगाला पाहे जे हर्षत गीब ची खेई देकिल तुमल आठवायला पाहे जे गोलंदाजी मार्क वर्ती प्रसंद न पाटिल रामेश्वर पतिष्टान मिडबावचा स्परदेचा विजेता कोन थरव नर शेड़क गेऊन थीकामचा कोमेट्र पाहे जे एंड कड़ून प्रसंद न पाटिल जो उतकुष्ट गोलंदाज ठरला होता कातिल जे असपरदेटिल आधी आरियान मालवन देवली संगा कड़ून खेटानाज तो प्रसंद न पाटिल बोलिंग मारक वार यावलेला बैट चा स्लोट मदे मातरशेत रक्षका चाहता मदे आधी बोक्चा समूर आमचे गनेश साट में आटिकानी डान्स करता है शटकार जाता जाता वातला होता है नाचुन जांगता है कि पाच्छे वातले आणी जेवा पासुन त्यानी बक्षिस लावला या इनिंग मदे चावकर साटे त्यान अंतर एक पेंट चाहुकार बसलेला नाई क्या बात है त्यांचे गहामाचे पईसियात मदून ती जात नाईत आमचे एके कड़े प्रशान घावनलकर है जे मामा है त्याना सर्वजन ख्याडूं मामा या नावाने हाक मारताथ प्रशान घावनलकर पाक किती खूश होता है आरवी कोरगाव संग त्यान चाव विजया चा उंबर्ट आवर है बरीच महनत गेताथ ख्याडूं सटी मना कि वा त्यान पूर्ण टीम सटी खूप महनत गेताथ आमचे प्रशान घावनलकर सर रमेश्वर प्रतिष्टान मिडबाव अयजेत अंतराजेस्त्री डेई नाइट ओरम टेनिस बॉल क्रिकेड स्परदेचा महा विजेता कोने ठरनार आचा मदे काहीक चेंडूंचा खेल बाकी सन्मानिय भाई जी नरे साहिब जे प्रतम नागरी काहेत मिडबाव अचे सन्मानिय यू आने ते शैले जी लोके साहिब यांचा कुशल मार्ग दर्शन खाली तेंचा प्रमुक नेतुतु आ खाली अपन साकार केला आने रामेशर प्रतिष्टान मिडबाव चा सर्व शिले दरनी दिलेली सर्व साथ यावेल अमत्र फलाला आली है प्रसन पाटिल कॉमेंटरी बॉक्स मदे तुमी बगत होता राजा सामन सेर शाम वाकर सेर प्रदिब दियूल कर सर आनि त्याच普 धिन्याम चासोबटाले it राजिश माली होदे सर आनि मी अमोल्य जमाडी ककासर और अपलो सर्वाहन चाहर्दी्गार्धिक साघंस वाहत केला अलो प्रतिशाँचा सर्वासाधाशान अम नहीं दिया है सामना संपलाया संपलाया मान्यवर कक्षाचा समोरी आइचा है प्रतिशाँचा सर्वासाधाशानी यावलेला प्रसन नाचा चेंडू अपील लिकेल जाते पंचांकडे मत्र या सामन्या मदे आता मत्र होपचरिकता बाकिया है दुरूव पारसे गोवा, आर्वी कोरगाव गोवा या दोन गोवायत राजातील धिग्याच संगा मदे अपन ही लड़त गेतलियोती जी अंतिम लड़त महा विजेता कोणे ठरेल याचा मदे आता मत्र केवल कहीक चेंडूँचा खेल प्रसन नपाडिल बोलिंग मार्कवार याविला आत मदे आलेला चेंडू अनि या संपूर्नस परदेचा रामेशोर पतिष्टान मिडबाव चाचा शकाचा मान करी धर्दोई दो आर्वी कोणगाव गोवा अनि वाद गनेश जी अनि अमचे शैले जी लोके स्लाइब अनि वाद गनेश जी अनि अमचे रजा गेतो है धन्यवाद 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 अनि वाद भ्रदेचा पना हुआ जी अनि वाद गन्यवाद वाद गन्यवाद